नमस्कार, मैं हूं देवनाथ, आप देख रहे हैं Expose India. तीन राज्यों में भारतीय जनता पार्टी चुनाव हार चुकी है, लेकिन 2019 में शुरुआत कैसी होगी, हमारे साथ हैं भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता नवीन कुमार। नवीन कुमार, सबसे पहले तो नए वर्ष की ढेर सारी शुभकामनाएं
आपको और आपके सभी व्यूअर्स को नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं, मंगलमय हो। और वर्ष 2019 में जो भारत सशक्त शक्तिशाली बनने की दिशा में चला है वो बने, और मैं समझता हूँ विश्वगुरु बनने की दिशा में कदम और बढ़ाए।
तो ये तो ठीक है कि हमारे दर्शकों को और आपने हमको नौ वर्ष की यानी 2019 की शुभकामनाएं दे दी हैं। 2019 आपके लिए शुभ होगा?
मैंने तो तभी सशक्त बनना चाहिए, समृद्ध बनना चाहिए, शक्तिशाली बनना चाहिए।
मोदी जी आएंगे,
और वो कौन बना सकता है, मैं आप ही से जानना चाहता हूँ, कोई दूसरा उम्मीदवार बताइए। इस देश में 132 करोड़ की आबादी है आज के समय में, किसी एक से पूछिए। और मैं रेफरेंडम कराने की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं फिर भी कहता हूँ आप किसी से पूछ करके देखिए कि इस देश को समृद्ध शक्तिशाली कौन बना सकता है, किसके लीडरशिप में किसकी नियति, किसकी नीयत साफ है करने के लिए। आज मैं समझता हूँ कि नरेंद्र मोदी जिस दिशा में काम कर रहे हैं, भारत का स्वाभिमान गौरव तो बड़ा ही बड़ा है, इसमें कोई शक नहीं है, कोई नहीं कह सकता कि नहीं बढ़ा हो। जब भी कभी सुधार के कोई बड़े अवसर के बड़े काम किए जाते हैं उसमें समय लगता है, और वो उस दिशा में चल रहा है। भारत एक सशक्त शक्तिशाली देश, मजबूत देश बनने की दिशा में लगातार निरंतर आगे बढ़ रहा है।
मैं ये, ये एक सवाल आपसे जरूर बनता है कि सब कुछ हो रहा है, अच्छा हो रहा है, लेकिन तीन राज्यों में आप समझा नहीं पाए, उसके पीछे की क्या वजह रही है?
दो महत्वपूर्ण कारण हैं जहाँ पे आप तीन राज्य कह रहे हैं, उसमें मैं दो राज्य की पहले चर्चा करता हूँ, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश। और उन दोनों राज्यों के अंदर पंद्रह पंद्रह साल तक वहाँ की जनता ने भारतीय जनता पार्टी को सेवा करने का मौका दिया है। भाजपा ने सेवा की है, किसानों के लिए बहुत काम किए, गरीबों के लिए, सबके लिए किए हैं। छत्तीसगढ़ हमारे लिए अप्रत्याशित है, छत्तीसगढ़ में हार जाना अप्रत्याशित है। क्या कारण है उसका हमने बहुत सारी विषयों पर चर्चा चल रही है। हाँ, मध्य प्रदेश में और राजस्थान, राजस्थान में तो ये परंपरा रही कि एक बार भाजपा एक बार कांग्रेस, लेकिन जब भी कभी सत्तारूढ़ दल की सरकार जाती है तो 50 का आंकड़ा भी पार नहीं करती। आज तक का इतिहास है पुराना, कभी भी उठा करके देख लीजिए। भाजपा बेशक तिहत्तर पे आई हो और कांग्रेस को पूर्ण बहुमत ना मिला हो। इसी प्रकार से मैं आपके सवाल का जवाब दे दूं, मध्य प्रदेश में मध्य प्रदेश में पंद्रह साल के बाद भी क्लीन स्वीप के तौर पर भी कांग्रेस को समर्थन नहीं मिला, जबकि मिल सकता था।
देखिए, मैं, मैं नहीं, मेरा इस
उसके दो कारण हैं कि वहाँ की जनता ने, आपकी बात मान लो कि क्यों हमें पूर्ण समर्थन नहीं दिया, क्योंकि वहाँ पे कांग्रेस ने कहा कि 10 लाख रोजगार हर महीने देंगे, उन्होंने कहा कि किसानों के कर्जे हम आते ही तुरंत माफ़ कर देंगे, और वही किया कि 10 मिनट में कागज पे कर्जे माफ़ किए, लेकिन कर्जा माफ़ नहीं किया।
फेल हो गए ना आप, आपकी रणनीति तो फेल हो गई।
मैं आप इसको रणनीति फेल करिए या लोगों की आंखों में धूल झोंकने का काम करिए, जो हमने नहीं किया। लोगों की आंखों में मिर्च डाल करके कांग्रेस एक बार कुछ दिन के लिए सत्ता ले सकती है, लेकिन उसका हास्य जानते हैं क्या है? अभी निकाय चुनाव हुए राजस्थान के अंदर, निकाय चुनाव हुए मध्य प्रदेश के अंदर, अभी इस विधानसभा चुनाव के बाद पूर्ण बहुमत से भाजपा जीती है।
जी। देखिए, अब निकाय चुनाव पर आप मत जाइए, आप, आप, आप एक बड़े परिप्रेक्ष्य में बात कर रहे हैं, पूरे देश की बात कर रहे हैं, आप निकाय चुनाव पर तो मत जाइए। आप निकाय चुनाव अगर आप संतुष्ट होने लगे तो बड़ी समस्या है, क्योंकि कांग्रेस भी वही कर रही है कि वो चार जीत जाती है तो कह देती है हमने चार जीता ना, तो अब आप ही मत कह दीजिए कि निकाय जीत गए तो आप जो है अब, अब उस प्रक्रिया में आगे बढ़ रहे हैं।
हमारी संतुष्टि चुनाव जीतने से नहीं है देव जी, हमारी संतुष्टि तब है कि जब अंतिम पंक्ति में खड़े व्यक्ति को, गरीब व्यक्ति को न्याय मिले।
जी।
हमारी संतुष्टि तब है जब गरीब व्यक्ति सशक्त बने। हमारी संतुष्टि तब है कि जब जो है इस देश के अंदर किसी भी व्यक्ति के सर पे छत ना हो, ना रहे, ऐसा कोई व्यक्ति ना रहे जिसके सर पे छत ना हो, उसकी व्यवस्था सरकार कर ले। हम उस समय काम कर रहे हैं, नहीं वो तो काम कर रहे हैं।
चलिए, सोच अच्छी है, नहीं सोच अच्छी है नवीन जी, नवीन जी सोच अच्छी है। मैं ये जानना चाहता हूं कि उत्तर प्रदेश में आप क्या कह के जाएंगे? आपने मंदिर तो बनवाया नहीं, कहेंगे क्या आप लोगों को समझाएंगे क्या?
उत्तर प्रदेश के अंदर पहली बार हुआ कि प्रधानमंत्री आवास योजना में जो अखिलेश यादव सरकार ने पाँच साल में बत्तीस सौ मकान बनाए थे, वो हमने वहाँ पे चार लाख से ज़्यादा लोगों को मकान डिलीवर कर दिए। उत्तर प्रदेश में पहली बार हुआ कि वहाँ बड़ी तेज़ी से सड़कों का निर्माण चल रहा है, हाईवे बन रहे हैं, नेशनल हाईवे बन रहे हैं। दिल्ली से मेरठ जाना आसान हो, दिल्ली मैक्सिमम देश की राजधानी, सब लोग उधर से ही आते हैं, वहाँ सड़कों का लगातार निर्माण चल रहा हो। उत्तर प्रदेश में हम बताने के लिए जाएंगे कि जिस रेल के फैक्ट्री लगाने का काम तत्कालीन प्रधानमंत्री से भी सुपर पावर रहे राहुल गांधी एंड सोनिया गांधी, वडेरा गांधी परिवार, उसने जिस प्रकार से वहाँ पर रेलवे की फैक्ट्री तो लगाई, लेकिन उसके अंदर जाकर के रेल के डब्बे केवल पेच कसे जाते थे, वो भी गुरदासपुर से जाया करते थे, पंजाब से जाया करते थे, और उसके अंदर पेंट किया जाता था। जो डब्बे बन करके वहाँ जाते थे उसका किराया इतना खर्च होता था जितना पेंट का नहीं होता, और वहाँ के लोकल एम्प्लॉय को रोज़गार नहीं मिलता था। वहाँ रोज़गार मिलना शुरू हो गया, वहाँ रेल के डब्बे बनने शुरू हो गए।
जी नवीन जी, सवाल मेरा ये है,
मेरा मेरा मेरी बात सुन लीजिए, जिस प्रधानमंत्री से ज़्यादा ताकतवर जो व्यक्ति रहा उसके यहाँ पर कभी एम्स अस्पताल नहीं था, वहाँ एम्स की व्यवस्था, एम्स अब तक चालू हो जाएगा। हर तीन लोकसभा पर एक एम्स हॉस्पिटल बनाने की बात की सरकार ने, एक दिन में नहीं बनता है, योजना बनने के बाद जाने में समय लगता है। हमने स्वामीनाथन कमेटी की रिपोर्ट को लागू किया, निन्यानवे प्रतिशत लागू हुई है, एक प्रतिशत सी टू और ए टू के पीछे जो समस्या है उसको सुधार किया जा सकता है। वन रैंक वन पेंशन में सैनिकों को उनका सम्मान देने के, उनका पैसा वर्षों पुरानी जो समस्या लटकी हुई तलवार थी उसको ख़त्म किया, उनको हमने वन रैंक वन पेंशन के तहत पाँच हम तो बता रहे हैं,
मेरा सवाल ये है कि पांच हजार लोगों को आपने घर दे दिया, और रामलला रहेंगे टाट में, हम तो रहेंगे ठाट में, तो भाजपा क्या इसी स्लोगन से आगे बढ़ेगी?
मैं इस पे भी आऊँगा। मैं तो आपने अभी विकास की बात करी, विकास मैंने दस प्रतिशत बताया।
नहीं नहीं, मैं कह रहा हूं कि राम, आपने ठीक है, तो रामलला टाट में और हम रहेंगे ठाट में।
आप विकास, हाँ आप विकास सौ, आप जो है सौ प्रतिशत विकास नहीं सुन पाए, वो आपका सोचना, मुझे नहीं बोलने दे रहे विकास के बारे में। विकास आप जानना चाहते थे लेकिन आप नहीं जानना चाहते विकास क्या है।
नहीं नहीं, विकास ठीक है, सवाल विकास पे नहीं कर रहा हूं ना मैं।
तो अब मैं भगवान श्री राम के मंदिर पे आता हूँ। हाँ आप मंदिर
हाँ, मंदिर पे आइए, मंदिर पे आप नहीं बल पाएंगे ना, तो ये दिक्कत है, इसलिए बच जाते हैं आप लोग।
नहीं नहीं बिल्कुल भी नहीं, आप मंदिर पर सवाल कीजिए ना साहब, भगवान वही हम बता रहे हैं।
हाँ, तो मंदिर कब बनेगा आप बताइए। हमने पिछली बार भी पूछा था आपसे, आपने कहा मंदिर बनेगा, मगर कोई तारीख नहीं बताते आप।
हाँ, मैं बाकी लोग तो तारीख बता रहे होंगे आपको, हम नहीं बता पा रहे, कोई बात हाँ, करेक्ट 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 करेक्ट, यही यही मैं कह रहा हूँ।
नहीं, वो उनसे उम्मीद नहीं है ना इस देश की जनता को। फिर, फिर आपने उम्मीद जगाई है ना।
क्योंकि क्या हुआ कि भगवान श्री राम का मंदिर बनने के लिए जब इलाहाबाद हाई कोर्ट का जो फैसला था, उस फैसले के बाद, इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले के बाद जब सुप्रीम कोर्ट में वो अपील गई थी, हमारी सरकार उस समय 2014 में केंद्र में आई। केंद्र में आई तो वहाँ पता चला कि उत्तर प्रदेश की सरकार ने 18,000 से भी ज़्यादा ऐसे दस्तावेज हैं जो उर्दू में और हिंदी में हैं, सुप्रीम कोर्ट में उसका ट्रांसलेशन करा के अंग्रेजी में जमा कराने हैं। सरकार को इसलिए जमा कराने हैं, राज्य सरकार को, कि कोई भी गलती त्रुटि ना हो, इसके लिए सरकार की जिम्मेदारी होती है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद प्राइवेट नहीं करा सकते आप। अखिलेश यादव की सरकार रही पाँच साल साहब, नहीं एक भी जमा कराया। आज सब तारीख पूछ रहे हैं ना, उन्होंने जमा नहीं कराया। योगी जी की सरकार अभी दो वर्ष हुए आए हुए, जब योगी जी की सरकार आई तो उन्होंने उसको तुरंत अविलंब ट्रांसलेट कराने के आदेश दिए।
आपकी बात मैंने मान ली, आपकी बात मैंने मान ली।
सुन नहीं नहीं पहले सुन लीजिए बात, ना ना ना, ये तो आपको अगर आपने सवाल किया तो सुनना पड़ेगा, क्योंकि दिक्कत नहीं।
नहीं, सवाल तो दिक्कत है ना, आप जनता को फाइलों के बारे में बता पाएंगे?
मैं
आप 2019 से पहले समझा पाएंगे कि इन फाइलों के चक्कर में उलझ गया राम मंदिर?
मैं जो कह रहा वही समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। आप ही तो जनता का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं साहब, तो इसलिए मैं आप मेरे से सुन लीजिए ना, ताकि जनता तक बात पहुँचे, पूरी बात पहुँचे।
हाँ जी बिल्कुल जी,
तो हमने क्या किया कि अट्ठारह हज़ार से भी ज़्यादा जो दस्तावेज थे उसका एक साल के भीतर भीतर ट्रांसलेशन करा के जीरो एरर जाना चाहिए सुप्रीम कोर्ट में, वो सुप्रीम कोर्ट में जमा कराया। जब उसकी सुनवाई शुरू हुई तो तुरंत कांग्रेस पहुंच गई। कपिल सिब्बल साहब, जिन्होंने चीफ जस्टिस कितने अपॉइंट किए होंगे जब हाँ पब्लिक डोमेन में, वहाँ जाके उन्होंने कहा कि 2019 से पहले सुनवाई नहीं होनी चाहिए क्योंकि बीजेपी के मैनिफेस्टो में है।
पब्लिक डोमेन में है
दूसरा उन्होंने कहा जब जज ने, चीफ जस्टिस ने इसको सुनवाई करने के लिए डे टू डे की हियरिंग करने के लिए डेट तय करी तो उनके खिलाफ महाभियोग ले आए। ये महाभियोग लेकर के आए थे, वो जो लोकसभा में जाकर के गिर गया था।
जी।
मेरा कहना यह है कि जो कांग्रेस कहती थी भगवान श्री राम का अस्तित्व नहीं है, जो सुप्रीम कोर्ट में एफिडेविट देती थी, आज वो मंदिर की बात करने लगी है।
तो चलिए, इसका श्रेय आपको जाता है, आपको इसका श्रेय जाता है कि आपने विपक्षी पार्टियों को भी मंदिर के दर्शन करा दिए, इसमें कोई दोहरा नहीं है।
आज मैं कह रहा हूँ,
मगर आप अपने ही लोगों को मंदिर के दर्शन कब कराएंगे?
मैं वही बताने जा रहा हूँ कि दो वर्ष में योगी जी ने जिस प्रकार से सरयू तट पर दीपावली का दीपोत्सव का बड़ा कार्यक्रम किया, वो सब इसी की परिणति है।
सवाल तो वही है ना। जी।
इसी की तैयारी है। और हम सरकारें तो मंदिर नहीं बनाती, लेकिन सरकारें मार्ग प्रशस्त कर सकती हैं।
तो आप कह रहे हैं कि लोग जाके बनाएंगे।
हमारी कहना है नहीं, वो तो श्री राम मंदिर न्यास समिति बना रही है, जिसको जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के और विश्व हिंदू परिषद के राम श्री राम न्यास समिति के हाँ, तो वही
अच्छा, तो आरएसएस ने भी आपको चेता दिया, आपकी पार्टी को आरएसएस ने भी चेता दिया कि बनाओ ना भैया, आप यूपी में भी हो और केंद्र में भी हो, फिर क्या कर रहे हो?
सुनना पड़ेगा ना।
जी
ये बात सही है कि आप सवाल दागिए और मैं उसका उत्तर पूरा ही दूंगा, तो उसके लिए आपको सुनना पड़ेगा।
हाँ जी जी
मेरा कहना यह है कि हमने वो व्यवस्था करी। अभी चार जनवरी, मात्र कुछ दिन बचे, कुछ घंटे समझ लीजिए आप, चार जनवरी को सर्वोच्च न्यायालय में डे टू डे हियरिंग के लिए फिर आएगा।
जी जी
सरकार दोनों तरह से तैयार है। हमने कहा कि हम कोई संवैधानिक ऐसा अड़चन जो कांग्रेस चाहती है कि हम अध्यादेश लाएं और जाकर के तुरंत वो स्टे करा दे उसके गुर्गे को अपने गुर्गों से और मंदिर रुक जाए। भगवान श्री राम का मंदिर का निर्माण ना रोके, उसका मार्ग प्रशस्त हो, उसकी व्यवस्था की जा रही है। और मुझे पूर्ण विश्वास है कि 2019 में अभी हमारी सरकार के पास समय है और जब तक हम भगवान श्री राम के मंदिर को बनाने का मार्ग प्रशस्त नहीं करेंगे, इस सरकार से जाने वाले भी नहीं है। बस इतना ही समझ लीजिए।
सर एक चीज, एक, एक मैं अयोध्या गया था, मैं वहां की बात कर रहा हूं।
अभी मैं यही कह सकता हूँ, मैं आपके लोगों, आपके व्यूअर्स के माध्यम से मैं ये कहना चाहता हूँ, विश्वास रखिए। तो सब जानते हैं भाई मोदी पर विश्वास है कि मंदिर वही बना सकते हैं, तो आप विश्वास रखिए, भगवान श्री राम के मंदिर का मजबूत वो रास्ता प्रशस्त करेंगे जिसके आगे कोई अड़चन ना आए, और वो अड़चन नहीं आने के लिए आप सब थोड़ा सा धैर्य करिए।
नहीं जी, मेरा सवाल ये है,
मैं विश्वास मानिए कि भगवान श्री राम के मंदिर का निर्माण का रास्ता प्रशस्त होगा, वो भी अभी होगा।
नहीं जी, मेरा सवाल है कि मैं अयोध्या गया था अभी और मैंने दोनों पक्षकारों से बात करी थी, मैंने इंटरव्यू किया था दोनों का, धर्मदास जी का भी और जो हामिद अंसारी है उनका भी। उन दोनों ने कहा था कि राजनीति अगर इसमें नहीं होती तो मंदिर बन जाता। आपको लगता है कि आप लोगों की राजनीति के चलते ये रुक गया?
ये तो उन्होंने सत्य कहा, बिल्कुल सही कहा था। हामिद अंसारी ने भी सही कहा था और निर्मोही अखाड़ा के जो अध्यक्ष हैं उन्होंने भी, और श्री राम श्री राम
उनका कहना है एक, उनके शब्द थे कि एक मिनट में बन सकता है अगर ये ये तमाम संगठन इसमें इन्वॉल्व ना हो।
मैंने आपको मैं वही वही तो वही मैं कह रहा हूँ ना। तीसरा था श्री राम जन श्री राम जन्मभूमि न्यास समिति। इसमें राजनीति आड़े आ रही है, सत्य कहा उन्होंने। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड एक टूल के माध्यम के नाते उसका कोई लेना देना नहीं इससे, ना उसकी जगह है, ना उसका, ना वो वहाँ पे सूट फाइल करने वाला है, फिर भी वो, लेकिन वो अड़ गया बीच में, घुस गया। क्यों घुस गया? कांग्रेस ने उसको बीच में, सपा बसपा कांग्रेस ने उसको डाल दिया अंदर। फिर वो
लेकिन जो पक्षकार थे उनका कहना था कि उनको सुप्रीम कोर्ट के जो जज हैं, जो वर्तमान जज हैं, उन पर यकीन नहीं है क्योंकि वो जो है दूसरे सोच के आदमी हैं। उनका ये स्पष्ट कहना था कि वो वामपंथी हैं, इसलिए वो इस मामले को दिखवाना नहीं चाहते। आपको लगता है जज कोई वामपंथी होता है, ऐसा होता है क्या? मतलब उन्होंने, उनका सीधा सीधा आरोप था, मैंने खुद उनसे पूछा था कि क्यों नहीं सुनवाई हो रही है इसमें, क्या मोदी दोषी? तो उन्होंने कहा मोदी की बात छोड़िए, वो सुप्रीम कोर्ट का जो जज है उसी से हमें दिक्कत है क्योंकि वो वामपंथी सोच का है।
हमारे देश में हमारे देश में अभिव्यक्ति की आज़ादी है,
आपका इस पर क्या रिएक्शन है?
सबको अपनी बात रखने का अधिकार है।
लेकिन उनको तो यकीन नहीं है ना उन जज पर।
और लेकिन हमारी न्यायिक व्यवस्था पर हमको सम्मान करते हैं, उसका सम्मान करना चाहिए। ये बात सत्य है कि कई बार ऐसे निर्णय होते हैं जो जन भावनाओं के आदर के विपरीत होते हैं। वो जब ऐसे निर्णय होते हैं वो स्वाभाविक तौर पे कष्ट देते हैं। ऐसे बहुत सारे मुद्दे
एक और सवाल है, मैं ये जानना चाहता हूं कि आप ये कहेंगे कि मंदिर मुद्दे का निपटान जल्दी होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, लेकिन उनका ये कहना था कि उस जज ने कहा कि मेरे पास बहुत सारे काम हैं, यही काम नहीं है, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं वो दिक्कत है, सुनवाई हो नहीं पा रही है।
तुरंत होना चाहिए। ये तो हमने कहा अरबा अरबन नक्सली की सुनवाई हो सकती है, याकूब मेमन जैसे आतंकवादी के लिए रात को डेढ़ बजे कोर्ट खुल सकती है, कर्नाटका के लिए रात को डेढ़ बजे दो ढाई बजे कोर्ट खुल सकती है।
ये आप भी कहते हैं जी।
तो क्या भगवान श्री राम मंदिर के निर्माण के संदर्भ में इतने समय से लंबित मामला सत्तर वर्षों से लोग लड़ रहे हैं, उसके लिए कोर्ट नहीं खुल सकती क्या?
तो आप जब इतना कुछ समझ रहे हैं, सब कुछ जानते हैं, तो सुनवाई क्यों नहीं?
सरकार सरकार कोर्ट को नियंत्रित नहीं करती, आप तो पत्रकार हैं, इस बात को भीतर से जानते हैं। सरकार न्यायालय को आदेश नहीं देती कि तुम इतने दिन में न्याय की प्रक्रिया को पूरा करो, सरकार निवेदन करती है।
अब इसके बाद कोई फैसला आ गया
जैसे कि एडवोकेट जनरल, अटॉर्नी जनरल के माध्यम से हमने कहा डे टू डे सुनवाई करो।
जी,
लगातार सरकार अपने एडवोकेट, जो एडवोकेट जनरल हैं हमारे, अटॉर्नी जनरल हैं भारत सरकार के, उनसे लगातार दबाव डाल रही है कोर्ट पर, जिसको दबाव कहते हैं कानून के माध्यम से, कि जल्दी सुनवाई हो, जनहित में आवश्यक है। और मुझे लगता है अगर डे टू डे हियरिंग भी हुई तो 21 दिन से ज़्यादा नहीं चल सकती, बिल्कुल नहीं चल सकती। इसलिए नहीं चल सकती क्योंकि सारा एविडेंस है, उसके अंदर कोई आर्गुमेंट ही नहीं होना बाकी, कोई बचा ही नहीं आर्गुमेंट होने के लिए, वो तो हो चुके हैं। उन्होंने दिया केवल केस को मेरिट पे डिस्कशन होगा, चार पक्ष पर बचे हुए हैं, उनके साथ डिस्कशन होगा और ये फैसला हो जाएगा।
लेकिन जो हिंदू पक्षकार हैं उनका कहना है कि अगर कोई जजमेंट आता है और उनके खिलाफ जाता है वो तो नहीं मानेंगे, फिर क्योंकि उनको उस जज पर ही भरोसा नहीं है, वो चाहते हैं कि किसी और जज से सुनवाई हो, तो ये संभव है क्या कि जज बदल जाए?
मेरा क्या मानना है कि जज जो भी हो सुनवाई हो जानी चाहिए, ये फैसला हो जाना चाहिए, उसके बाद सरकार के पास रास्ता है। फैसला जो भी आए मंदिर तो वहीं बनेगा।
चलिए, फैसला जो भी है, एक राजनीतिक बयान आ गया, फैसला जो भी हो मंदिर वही बनेगा।
फैसला
लेकिन मैं एक सवाल और जरूर करूंगा कि दो हज़ार उन्नीस, 2019 में भारतीय जनता पार्टी अगर सत्ता में पुनः वापस, अगर सत्ता में वापस आती है तो नोटबंदी जैसा खेल पूरा फिर शुरू होगा, या फिर लगता है कि इसकी ज़रूरत अब खत्म हो गई, सरकार ने इतना काम कर दिया आर्थिक सुधार के लिए कि कड़े फैसले अब नहीं बल्कि जो है दरिया दिली दिखाई जाएगी?
पहली बात तो ये कि अगर मैं नहीं है, हम विश्वास में हैं, देश को मजबूत सरकार चाहिए, मजबूर सरकार नहीं चाहिए। हर तीन मंत्री का एक प्रधानमंत्री पद के लिए आदमी नहीं चाहिए, जीवन भर सरकारी सुविधाओं जहाँ माँ गांठ बंधन जो है उसकी बात मैं नहीं कर रहा हूँ अभी, वो अलग बात है।
गठबंधन खड़ा हो रहा है आपके खिलाफ, नहीं खड़े हो रहे हैं ना सारी जगह मोर्चाबंदी शुरू हो
सब अब सब अलग अलग राज्यों में उसका नेता कौन है?
किसी को जानकारी है?
तय कर लेंगे।
कौन तय करेगा?
वही
नेता कौन, नेतृत्व कौन, कौन तय करेगा?
राहुल गांधी नेता होंगे।
हाँ, तो राहुल गांधी देश को चला सकते हैं क्या? देश को गड्ढे में डालने की चिंता चिंता कर रहे हैं वो लोग अपने स्वार्थों के कारण, क्योंकि भ्रष्टाचार के मामलों में जेल जाने वाले हैं लोग। इसलिए मेरा कहना ये है, पहली बात मैं आपके पहले वाले सवाल का जवाब दे देता हूँ, अगर मगर में तो नहीं, सौ फीसदी भारतीय जनता पार्टी सरकार बनाएगी। भारत को विश्वगुरु बनाने की दिशा में जो सरकार चल रही, देश चल रहा है, उसमें आगे लेकर के जाएगा, पहली बात। दूसरी बात, खेल आपने कहा नोटबंदी का, वो खेल नहीं था, ये व्यवस्था के लिए बहुत आवश्यक था। आज हमारे देश की अर्थव्यवस्था फ्रांस को पछाड़ चुकी है, चौथे नंबर पर है। आज हम जनहित के सुधारों के तरफ बहुत तेज़ी से आगे बढ़े हैं। उज्ज्वला योजना से हमने छः करोड़ से ज़्यादा लोगों को गैस के चूल्हे दिए हैं।
जी मैंने समझ लिया, मैं आप मुझे मुझे बताया जी।
मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, पचपन करोड़ लोग, पाँच करोड़ परिवारों को पाँच लाख से ज़्यादा के हमने हेल्थ बीमा दिया है। हमने इस देश के अंदर शौचालय जो तेरह लाख से ज़्यादा लोगों को बनाने का काम किया है वो दिया है। सत्रह करोड़ से भी ज़्यादा लोगों को, एक मिनट सुन लीजिए साहब, सत्रह करोड़ से भी ज़्यादा लोगों को हमने जो मुद्रा लोन के तहत लोन दे करके उनके रोजगार के लिए तैयार किया है।
ठीक है नवीन जी, ठीक है,
इस देश के अंदर सुधार, जहाँ सड़कें सड़कें तेज़ी से गति से चलती हैं तो वहाँ का विकास गति से चलता है, ये कोई रोकना नहीं चाहता।
ठीक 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 है। चलिए सड़क पे याद आ गया, अब एक एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर एक फिल्म आई है, बहुत विवाद हो रहा है। आपको लगता है कि 2019 में अगर आपको बहुमत नहीं मिला तो accidental prime minister Nitin Gadkari बन जाएंगे?
पहली बात तो जिस एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर मूवी की आप बात कर रहे हैं, उस मूवी से भाजपा का कोई लेना देना नहीं है, अभी आई भी नहीं है।
जी जी फिल्म तो अच्छी है ना, तो ट्रेलर, ट्रेलर से आप, ट्रेलर तो आपने देखा
ट्रेलर अच्छा है, ट्रेलर आया है। दूसरी बात मैं कहना चाहता हूं कि वो किसकी लिखी हुई पटकथा है। संजय बारू साहब मनमोहन सिंह के दायां हाथ थे, चौबीस घंटे बंद कमरे में भी साथ रहते थे, सोनिया गांधी के करीब थे ना, उन्हीं के साथ रहते थे।
जी।
उन्होंने अपनी किताब में लिखा, उसी के आधार पर फिल्म बनी है। किसी ने तो कुछ लिखा नहीं, किसी ने कुछ बताया नहीं। जब मन आई विटनेस जो है, क्या उसको मनमोहन सिंह ने नकारा क्या? नहीं नकारा। क्या सोनिया गांधी जी ने आके कहा कि ये गलत है क्या? नहीं कहा, क्योंकि सत्य है और सत्य पर आधारित
तो आपको क्या लगता है सच में जो आरोप था कि मनमोहन सिंह उनके दबाव में काम करते थे, उनके निर्देश पर काम करते, वो फिल्म के जरिए बाहर आ रही है, जिसका फायदा तो आपको मिल ही जाएगा।
नहीं। वैसे तो देश के अनेकों मीडिया संस्थानों ने ये बात कही है, प्रतिष्ठित मीडिया संस्थानों ने कहा कि मनमोहन सिंह किसके दबाव में काम करते थे। विश्व के कई शक्तिशाली देशों के प्रधानमंत्री, राष्ट्र अध्यक्षों ने भी ये कहा है कि वो किसके दबाव में सरकार पिछली काम करती थी। तो मेरे से आप विटनेस क्यों लेना चाहते हो? सवा सौ करोड़ देश की जनता से पूछ लो। अगर आपको सौ करोड़ ना बता दें किसके दबाव में काम करते थे तो बात थी, मेरी राय सौ करोड़ के साथ है।
तो एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर कोई और बन जाएगा आपको लगता है 2019 में?
इस देश में अंदर हमारी सरकार एनडीए ने घोषित प्रधानमंत्री पद के प्रत्याशी हैं।
हम कांग्रेस की तरह नहीं या उनके समर्थकों की तरह नहीं है कि वहाँ पर कर्नाटका में लड़ेंगे अलग अलग चुनाव और लड़ने के बाद जो सबसे बड़ा दल है वो समर्थन करेगा और जो सबसे छोटा दल है वो मुख्यमंत्री बना के चलेगा, ऐसा हम नहीं करते।
तो 2019 के ढेर सारी शुभकामनाएं सर आपको, और उम्मीद करते हैं आपकी जो मुराद है वो जो जो वो पूरी हो।
धन्यवाद। विश्वास करिए, विश्वास करिए।
विश्वास है हमें कि आप पूरा करेंगे। तो ये थे नवीन कुमार, जिनका कहना था कि 2019 में उनकी ही सरकार बनेगी और मंदिर मुद्दे पर जो डे टू डे सुनवाई हो रही है उसके बाद इस समस्या का भी समाधान जल्द से जल्द सामने आ जाएगा। कैमरा पर्सन अनीस के साथ देवनाथ, Expose India.